हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bankers dream यूट्यूब चैनल पर। सो गाइस, मैं आपको मेरा लास्ट ईयर का आरआरबी पीओ का स्कोर कार्ड शेयर करने जा रही हूँ कि मैंने कितने अटैम्प्ट किए एंड मेरे मार्क्स कितने आए हैं। और मेरी कैटेगरी जनरल है एंड स्टेट हरियाणा है एंड मैं हरियाणा से बिलोंग करती हूँ। सो गाइस, देखते हैं कि मेरा स्कोर क्या रहा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, रीजनिंग के अंदर मेरे मार्क्स 38.75 है आउट ऑफ 40। मैंने 40 ही अटैम्प्ट किया था, एक क्वेश्चन गलत हो गया। और क्वांट में मेरा स्कोर 16.50 है, मैंने 15 अटैम्प्ट किए थे और एक्यूरेसी के कारण मुझे डेढ़ नंबर एक्स्ट्रा मिला है और ओवरऑल 55.25 है। लेकिन हरियाणा की कट ऑफ लास्ट ईयर 59.50 गई थी, इसलिए मैं सेलेक्ट नहीं हो पाई, प्री क्लियर नहीं हो पाया मेरा, क्योंकि हरियाणा एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे हाई कट ऑफ ही जाती है। लास्ट ईयर तो फिर भी कम गई थी, उससे लास्ट ईयर तो 64 के अराउंड गई थी। और आप, आपको तो पता ही है, पेपर का लेवल तो यही रहता है जैसा लास्ट ईयर था। तो मेरा ओवरऑल तो 55.25 है एंड कट ऑफ नहीं निकल पाई। लेकिन अब देखते हैं, अभी भी मैंने अप्लाई किया है कि अब कैसा पेपर आता है। पूरी उम्मीद है कि अब की बार मेरा निकल जाए, क्योंकि लास्ट ईयर मेरे को इतनी प्रैक्टिस नहीं, नहीं थी, लेकिन इस साल मेरे को प्रैक्टिस है। तो रीजनिंग तो मेरी वैसे भी स्ट्रॉन्ग है, रीजनिंग में तो मैं पूरे ही अटैम्प्ट करती हूँ। पजल वगैरह तो बस जैसे ही आते जाते हैं मेरे सामने, मैं उनको पूरा अटैम्प्ट कर लेती हूँ। दो दो पॉसिबिलिटी लेकर निकल ही जाते हैं। प्री के पेपर होते हैं, इतने डिफिकल्ट भी नहीं होते। आरआरबी क्लर्क से बस थोड़ा सा मॉडरेट होता है ये पेपर, और थोड़ी सी पजल की लेंथ भी ज़्यादा होती है, लेकिन सोल्व होने वाले होते हैं। अगर एक बार में सोल्व हो जाए तो बस हो जाए, लेकिन अगर कोई स्टक हो गया पजल में फिर तो उसको कोई नहीं बचा सकता, अगर वो उस पर चिपक गया तो, क्योंकि फिर तो सारा टाइम बर्बाद हो जाएगा। तो आप इस बात का ध्यान रखना रीजनिंग में, अगर आपसे कोई पजल नहीं बन रहा, अगर आपने पूरा उसको रीड कर लिया, फिर भी रीड करने के बाद एक या दो मिनट हो गए लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या करना और आंसर नहीं आ रहा, तो उसको छोड़ दो। क्योंकि एक बार के लिए ऐसा होता है कि अपना माइंड ऐसा होता है कि अपने को पता नहीं चलता, कोई ना कोई लाइन या अपना आप वर्ड कोई ऐसा पढ़ पढ़ चुके होते हैं कि अपने को समझ नहीं आता कि क्या सही है क्या गलत, तो एक बार उसको स्किप कर देना चाहिए और बाद में उसी पजल को दोबारा से बनाओगे ना तो आप डेफिनेटली बना सकते हो उसको। तो आप रीजनिंग में इसी बात का ध्यान रखना, मैं तो इसी बात का ध्यान रखती हूँ और मेरा स्कोर काफ़ी अच्छा रहा है रीजनिंग के अंदर, वो भी पीओ के अंदर 38.75। हाँ, मैथ के अंदर थोड़ा कम अटैम्प्ट है, क्योंकि मैथ में वही है, अगर कोई अर्थमेटिक का क्वेश्चन फंस जाए तो सारा टाइम वेस्ट हो जाता है, आप उसी पे लगे रहते हैं कि आंसर निकालेंगे, इसकी वजह से आसान चीज़ें छूट जाती है। लास्ट ईयर भी मेरे साथ ऐसा ही हुआ था, अर्थमेटिक की वजह से जो सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन थे वो रह गए थे मेरे लास्ट के अंदर, तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अफसोस हुआ था इस बात का। लेकिन अब की बार मैं वो गलती नहीं करने वाली, अब की बार पूरे पेपर में से जो मुझे आता हुआ मैथ में से पहले मैं वो ही निकाल निकाल के करूँगी।
सो गाइस ये रहा मेरा स्कोर जो मैंने आपके साथ शेयर किया है एंड जो और भी पेपर मैंने दिए उनके भी मैं शेयर कर दूंगी और जो मेरा आगे RRB PO का होने वाला है पेपर वो कैसा रहा उसका भी रिव्यू मैं आपको दे दूंगी। मेरा 20 तारीख को पेपर है RRB PO का, फर्स्ट शिफ्ट के अंदर है, तो मैं वो पेपर देने के बाद आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी मेरे कितने अटैम्प्ट रहे एंड क्या बनता है। तो दोस्तों आप भी नीचे कमेंट करके बताना कि आपका लास्ट ईयर क्या स्कोर रहा था और आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो। एंड मेरे चैनल को आप सपोर्ट करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, लाइक करना। Thank you.